आप देख रहे हैं fast samachar डॉट कॉम, खबरों में सबसे तेज।
पत्रकारों ने एसपी को सौंपा ज्ञापन, पूर्व विधायक पर की केस दर्ज की मांग। मामला पत्रकार को धमकी देने का। पूर्व विधायक वीरेंद्र रघुवंशी द्वारा पत्रकार अजय राज सक्सेना को तीन दिन में ठिकाने लगाने की धमकी देने व उनके पुत्र वैभव रघुवंशी सहित अमित रघुवंशी द्वारा पत्रकार अजय राज सक्सेना के घर पर पहुंचकर उनकी मां के साथ अभद्रता के मामले में पुलिस द्वारा कोई केस दर्ज नहीं करने के बाद आज पत्रकार ने पुलिस अधीक्षक को ज्ञापन सौंपकर आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज करने की मांग की है। पत्रकारों ने पुलिस अधीक्षक सुनील कुमार पांडे को बताया कि मामले से संबंधित वीडियो फुटेज उपलब्ध कराने के बाद भी पुलिस द्वारा अभी तक कोई केस दर्ज नहीं किया गया है, जबकि सबूत होने पर तो तुरंत मामला दर्ज किया जाना चाहिए था। इस पर पुलिस अधीक्षक श्री पांडे द्वारा शाम तक मामला दर्ज कराने का आश्वासन दिया। पूर्व विधायक पर मामला दर्ज करने के मांग को लेकर तहसील स्तर भी पत्रकारों ने ज्ञापन दिया था। यहाँ उल्लेख करना प्रासंगिक होगा कि विगत दिवस पूर्व विधायक वीरेंद्र रघुवंशी का एक वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें वह पत्रकार अजय राज सक्सेना को तीन दिन में ठिकाने लगाने की बात कह रहे थे। इसके बाद उनका पुत्र वैभव रघुवंशी सहित अमित रघुवंशी पत्रकार अजय सक्सेना के घर जा धमके और जब श्री सक्सेना उन्हें घर पर नहीं मिले तो उन्होंने उनकी मां के साथ गाली गलौज करते हुए अभद्रता की, जिसकी शिकायत पुलिस में की, लेकिन पुलिस द्वारा पूर्व विधायक की ऊंची पहुंच एवं सत्ताधारी दल से होने के चलते अभी तक मामला दर्ज नहीं किया गया। घटना के बाद से पीड़ित परिवार सदमे में है और उन्हें जान माल के खतरे की चिंता बनी हुई है। ज्ञापन देने वालों में प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक एवं सोशल मीडिया की बड़ी संख्या में पत्रकारगण उपस्थित रहे। शिवपुरी से संजय चिड़ार की रिपोर्ट।